नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए अपडेट के साथ। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मिर्च के पौधे के ऊपर। देख सकते हैं ये हमारा मिर्च का पौधा कितना अच्छा और बहुत ही अच्छी क्वालिटी से ग्रोथ ले रहा है। मिर्च की पत्तियाँ आप देख ही रहे हैं कितने गहरे हरे रंग के आपको दिख रहे हैं। तो इसी में दोस्तों आज हम एक ऐसा फर्टिलाइज़र आपको दिखा रहे हैं जिसको डालने के बाद आपके भी मिर्च के पौधे कुछ इसी तरीके से बहुत तेज़ी से ग्रो होंगे और जो फल फूल आने की संख्या उनमें तेज़ी से बढ़ोतरी देखने को मिलेगा। तो इसके लिए सिर्फ आपको वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है, जो भी इन्फॉर्मेशन है उसको मिस ना करिएगा। हमने जो काले और सफ़ेद रंग के जो चीज़ लिया है, इसको जो भूरे रंग के आप चीज़ देख रहे हैं, इसको बोला जाता है दोस्तों जाइम। इसको कहीं कहीं पर सी बीट के भी नाम से जाना जाता है। ये समुद्र के तलों में जो घास पाई जाती है उनसे बनाया जाता है। और हमने लिया है नाइट्रोजन, तो एक पौधे के लिए आपको ज़्यादा नहीं लेना है, लगभग 10 से 20 ग्राम दोनों चीज़ को मिला के ले लेना है और पौधे के चारों तरफ आपको कुछ इसी तरीके से बिखेर देना है। ध्यान रहे दोस्तों, जब भी आप फर्टिलाइज़र दे तो पौधे के आसपास की जो मिट्टी जड़ है उस पर कोई भी खरपतवार वगैरह ना हो। डायरेक्ट जो हम पोषक तत्व दे रहे हैं दोस्तों वो पौधे को मिले। इससे पौधे की जड़ में दोस्तों काफ़ी तेज़ी से वृद्धि होगी। यदि खरपतवार नहीं निकालते हैं तो पूरा पोषक तत्व खरपतवार ले लेगा। तो इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। ये दोस्तों दो पौधे हैं, देख सकते हैं कितने अच्छे आपको देखने को मिल रहा है। और नाइट्रोजन दोस्तों आपको लोकल खाद दुकान में बड़े आराम से आठ से दस रुपये पर के जी से मिल जाएगा। सी बीट भी आपको दोस्तों पंद्रह से बीस रुपये पर के जी से आपको मिल जाएगा। ये काले रंग और भूरे रंग के दोनों प्रकार के होते हैं, तो इन्हीं का प्रयोग आपको अपने मिर्च के पौधे पर करना है। ध्यान रहे दोस्तों, आपको इसको सिर्फ महीने में एक से या फिर दो महीने में एक बार ऐसे करना है, ज़्यादा इसका प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि नाइट्रोजन दोस्तों बहुत ही ज़्यादा देखा जाए तो पावरफुल होता है। इससे पौधे की वृद्धि काफ़ी तेज़ी से हो जाती है। तो आपको समय समय पर ही इनका उपयोग करना है। ज़्यादा उपयोग से दोस्तों पौधे का विकास तेज़ी से हो जाता है। तो ये था दोस्तों एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरीके के नए नए अपडेट के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल ना भूलें।